हेलो हाई नमस्ते वाट्सप गाईज हीया मैं मनीशा और यहां पर नूड लिप्स्टिक यूज कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करिएगा सबसे पहले मैंने यहां पर यूज किया है टोनर जो की जीवी का है अवकाडो टोनर है आप इसके जगह पे चाहे तो रोज वाटर गुलाब जल यूज कर सकती है अपनी स्कीन को हाइटरेट करने के लिए मॉस्टराइज करने के लिए मुझे इसकी खूसबू काफी अच्छी करती हूं तो मेरे चेहरे पर यूज एक फ्रेश सा ग्लो आजाता है इसको लगाने के बाद आपको ऐसे ही फ्रेशनिस फील होगा इसके बाद बारी आती है सीरम की तो मैं सीरम के लिए यूज कर रही हूं जीवी का रोज हिप सीरम बस थोड़ा सा लेती हूं और मेरे फेस इसको यूज करने के बाद मुझे काफी अच्छा लगता है यह लगाना उसके बाद मैं यूज कर रही हूं हिलेरी रोटा का प्राइमर है मैं इसको काफी साल से यूज कर रही हूं लगभग 2-3 साल से यूज कर रही हूं और यह मुझे बहुत अच्छा लगता है प्राइम करने लगाती हूं तो मेरे फेस पे फाउंडेशन अच्छे से वर्ट नहीं करता इसके बाद मैं यूज कर रही हूं कंसीलर है यह नवाइबे का है आप चाहे तो कोई भी ब्रंड का कंसीलर ले सकते हैं मैंने यहां पर इस तरीके से अपने फेस पे अपलाई कर लिया है उसके बहुत मेरे फेस पे पिंपल्स वगड़े जैसे दाने निकलाय थे इसलिए मैंने आज पहले कंसीलर अप्लाई कर लिया है है कंसीलर का यूज हम इसलिए ही करते हैं ताकि हमारे फेस पे जितने भी डार्र सेरकल्स तो पिंपल्स दाग धबबे हो वो सब हाइड हो जाए उस को मैं डॉट डॉट करके अपने फेस पे अपलाई करती हूं उसके बाद एक स्पंज ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर लेती हूं मैं अपने बेस में हमेशा टाइम देती हूं हर वीडियो में बताती हूं कि वेस को टाइम दीजिए सबको सेट कर रही हूं अगर आप सेट नहीं करोगे तो आपको अगर पसीना आएगा तो आपका बेस निकल जाएगा इसलिए इसको सेट करना ज़्यादा जरूरी है यह एक टीनेजर मेकप लुक है इसलिए मैं यहां पे हाई कवरेज का फाउंडेशन नहीं अपलाई की अब मैं लिप्स को मॉस्टराइज करने के लिए यूज कर रही हूं वैजलिन पेट्रॉलियम जेली यह काफी अच्छा मॉस्टराइजर है सर्दियों में या फिर गर्मियों में भी लिप्स खटते हैं तो मैं यही यूज करती हूं और फॉर्डेवल रेंज में बेस्ट लिए आई मेकप के लिए मैंने यहां पर यूज किया है यह और इंजी सा सेड़ काफी अच्छा सेड़ है अगर इसको लगाओगे तो आपका मेकप लगेगा ही नहीं की ओवर है काफी नेचुरल इफक्ट देता है तो इसको मैं अपने क्रीज एरिया पर लगा के और इसको अच्छे से ब्लेंड आउट करूंगी टीनेज की लड़कियां इसे किसी भी पार्टी फंक्शन या कॉलेज गोइंग गर्ल है जो कि कॉलेज कोचिंग वगरा जाती है वो भी इसे कर सकती है क्योंकि यह काफी लाइट मेकप है बोल्ट नहीं है बस आप अपने लिप्स्ट इसे मैं अपने पूरे आइलीड पे अपलाई कर रही हूं और इसको लगाने के बाद ना काफी अच्छा साइन दे रहा है आप देख रहे हो एकदम नैचुरल सा इफेक्ट आ रहा है और इसी औरेंज से से लेके मैंने इसको अपने लोड लैस लाइन पे समच किया है ताकि कि मेरा आई लोक जो हुआ कंपलीट लगे अगर नीची आपे समच नहीं करोगे तो लगेगा उपर मैंने मेकप किया है और नीचे कुछ नहीं है इसी थोड़ा से समच आउट करो जादा नहीं लिट बिट करना ताकि आपका आई मेकप कंपलीट लगे यहां पे मैंने यह ब्लू हैवन का जो की काफी अफ़ोडवल ब्रांड है यह आपको हर जगा हर लोकल मार्केट में आपको इसली अवलेबल मिलेगा तो आप इसे परचेज कर सकते हो मुझे याद है मैंने अगर सबसे पहले कोई आई-लाइनर यूज किया है इसके बाद ही मैंने कोई आई-ला इसके याद यूज किया होगा फृवर यहां पे मैं काजल के राहि हूं कि छे रहेर जो हैं फैसे सकानाडा का इसको में लगाती है सब करहें हुज चैनाइबा स्काड यहां पर आज मैं कोई आई लेकट किया है खासकर के टीञेजर सिस्टर्स के लिए इसलीए मैं इस लु लग रही है तो लाइक बटन प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब कर देढ़ के लिए दराव इसे फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन को हिट करें और और उल पे सेट करें ताकि जब भी मैं आपना वीडियो अब्लोड करूं अपके पहले नोटिफेकेशन आ a sporting entrepreneur तो दस रंग के दस name पैलेट लेने jategлер दस एक पैलेट लेने की जभित नहीं है आप ऐसा मेकफ पैलेट लो जिएने आपको सारे कलर्स मेल जाएे और आप आराम से एक چर से अप ज़रूरत नहीं है आप ऐसा makeup palette लो जिसमे eyeshadow palette लो जिसमें आपको साड़े colors मिल जाए और आप आराम से एक palette से आप अपना पूरा makeup complete कर लो तो यहाँ पे मैंने अपने face को contour कर लिया है और अब मैं अपने face पे थोड़ा ओरेंज वाला seed लेके blush भी कर रही हूँ उसी palette से मेरे एक palette से मैंने साड़ा makeup अपना complete किया है तो मैं आपको भी suggest करूँ कि आप 10 palette मत लो एक ही palette आप सालो जिसमें आपको सब कुछ मिल जाए अब यहाँ पे मैं अपने makeup को set करने के लिए setting express का use कर रही हूँ और इसको अच्छे से अपने face पे beauty blender की help से जितने भी extra होंगे सब को absorb कर लेती हूँ वैसे अच्छे quality के जो होते हैं थोड़ा high range में जो आते हैं उनको ऐसे set करने के ज़रूरत नहीं परती वो आपको एक stroke में ही काम चल जाता है फिर मैं यहाँ पे highlighter ले रही हूँ देखिए highlighter लगाने से face पे कितना अच्छा glow आता है अगर आप blush ना use करो contouring ना करो but highlighting ज़रूर करो अपने face को highlighter यूज करने से आपके face पे बहुत अच्छा glow आ जाएगा चमकने लगता है face तो मुझे highlight करना बहुत पसंद है यह makeup करने का ना best favorite part है मेरा तो इसको मैं अपने inner corner पे भी highlight कर रही हूँ इससे मैं अपने brow bone को भी highlight करूंगी जहां भी मेरा highlighting area जहां मैं चाहती हूँ कि मुझे अपने face पे highlight मिले वहाँ वहाँ मैं use कर रही हूँ अब मैं lipstick के लिए use कर रही हूँ यह huda beauty का pink shade है मुझे pink अच्छा लग रहा था क्योंकि मेरा dress black था तो मैं उसके साथ थोड़ा pink matching कर रही थी आप अपने dress के according lipstick use कर सकते हो मुझे यह अपने dress के साथ अच्छा लग रहा था ताकि मैं आपके लिए और अच्छे वीडियोज ले के आऊ और अच्छे अच्छे content पे वीडियो बनाऊ और मैं यहाँ पे neck को भी highlight कर रही हूँ क्योंकि मुझे neck को highlight करना अच्छा लगता है अगर आप करोगे नहीं यहाँ तो आपका face के साथ आपका body भी highlight करेगा तो एकना complete सा look आता है फिर मैंने यहाँ पे earring डाल दिये हैं अपने मेरे पास party look type का यह earring था इसलिए मैंने यह earring डाला और यह रहा मेरा final look I hope आप सबको अच्छा लगेगा पसंद आएगा तो please support करियेगा और मेरे वीडियो को watch करते रहेगा Thank you for watching Thank you for visiting me Love you, bye